नए कृषि कानूनों को लेकर किसानों और सरकार के बीच सोमवार को हुई बैठक भी बेनतीजा रही। नई दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में किसान संगठनों और सरकार के मंत्रियों के बीच ये मीटिंग कई घंटे चली, लेकिन सातवें दौर की इस बातचीत का भी कोई नतीजा नहीं निकल पाया। आज की बैठक में भी किसान कृषि कानूनों की वापसी की मांग पर अड़े रहे। दूसरी ओर सरकार के मंत्री संशोधन की बात कहते रहे। सरकार से बातचीत के बाद भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने कहा कि 8 जनवरी 2021 को सरकार के साथ फिर से मुलाकात होगी। उन्होंने कहा कि तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने और MSP के मुद्दे पर 8 तारीख को फिर से बात होगी। टिकैत ने साफ कहा कि हमने सरकार को बता दिया कि कानून वापसी नहीं तो किसानों की घर वापसी नहीं।
आठ तारीख में फिर बातचीत होगी, ठीक है, और दोनों चीजों पर बातचीत होगी। आज मीटिंग में ये हुई कि जो तीन बिल हैं उस पर बातचीत हुई और दोनों उसमें लंच से पहले और लंच के बाद में भी उसी पे बातचीत हुई और फिर दोनों इशू पे MSP और तीन कानून को वापसी लेने पे ये है कि उन सरकार ने कहा कि हम आठ तारीख में फिर हम बात करेंगे।
तारीख पे तारीख दी जा रही है।
और दे दें तो हम क्या कहीं जा रहे हैं, हमको घर नहीं जाएंगे, बता दिया कानून वापसी नहीं तो घर वापसी नहीं।
दूसरी ओर कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने बताया कि हम कृषि कानूनों के हर क्लॉज पर किसान नेताओं के साथ चर्चा करना चाहते थे, लेकिन किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सके क्योंकि किसान संगठन कानून वापस लिए जाने की मांग पर अड़े रहे। हालांकि उन्होंने उम्मीद जताई कि किसानों के साथ अगली बैठक सार्थक रहेगी और हम किसी समाधान को निकाल पाएंगे। तोमर ने यह भी कहा कि सरकार देश भर के किसानों के प्रति प्रतिबद्ध है। सरकार जो भी फैसला करेगी सारे देश को ध्यान में रखकर ही करेगी। कुल मिलाकर kisan andolan फिलहाल जारी रहेगा और अब सबकी निगाहें 8 जनवरी को होने वाली अगली बैठक पर रहेंगी।